हेलो नमस्ते, I am Deepali Goyal, स्वागत करती हूं आप सभी का साइंस मैजिक पर। तो स्टूडेंट्स, जैसा कि आप सब जानते हैं, हम लोग पढ़ रहे हैं physics यानी कि भौतिक विज्ञान, और भौतिक विज्ञान में हम लोग डिस्कस कर रहे हैं कर रहे हैं एक बहुत ही पेचीदा टॉपिक, एक बहुत ही डिसइंटरेस्टिंग टॉपिक और एक बहुत ही टफ कॉम्प्लेक्स टॉपिक जो कि है ELECTRICITY यानी कि विद्युत। क्या होता है ELECTRICITY, क्या होता है विद्युत, हमने डिस्कस कर लिया। हमने जाना कि भाई इलेक्ट्रिक करंट क्या है, करंट दो प्रकार के होते हैं, आवेश क्या है, ये सब हम पढ़ चुके हैं। आज की क्लास में हम पढ़ेंगे electric field. क्या पढ़ेंगे? electric field पढ़ेंगे। ठीक है, कई सारे टॉपिक पढ़ने हैं आज हमने, तो इसीलिए मैं टॉपिक लिख कर नहीं लाई। electric field यानी विद्युत क्षेत्र क्या होता है, देखो सीधे शब्दों में एक तरीके से समझाती हूं मैं आपको। विद्युत क्षेत्र क्या होता है। देखो हम लोग मूवियों में सुनते हैं कि तू मेरे ठिकाने पे आई हो, ऐसा बोलते हैं ना। मेरे ठिकाने का मतलब क्या है कि उस एरिया में आई हो जहां पर मेरा राज चलता हो, तब देखूंगा तुझे, यानी वो एरिया जहां पर मेरा राज हो, मेरा फोर्स हो। ठीक है, मैं बोलूं कि मेरे आसपास आके दिखा तू, मैं तेरे को बताती हूँ। तो मेरे आसपास मतलब मेरे आसपास मेरा बल है, जिसकी वजह से मेरे आसपास कोई आएगा तो वो बल मैं उस पर लगाऊंगी। या फिर समझो कि एक चुंबक है, एक मैग्नेट है आपके हाथ में, आप एक लोहे के पीस को इतनी दूर रख रहे हो, तो आपने देखा लोहा इसकी तरफ नहीं आ रहा, आपने थोड़ा पास लाया, लोहा नहीं आ रहा, आपने और पास लाया, लोहा आ रहा है, थोड़ा खिंचाव आ रहा है, ठीक है, और पास लाया तो आपने देखा लोहा अंदर आने की कोशिश करता है। यानी कि क्या होता है, देखो कोई एक चीज है ना, उसके चारों तरफ उसका एक क्षेत्र होता है। ठीक है, जैसे कि ठिकाना हो गया, बोलते हैं ना कि कभी आइयो मेरे मैदान में, बताऊंगी तुझे मैं क्या चीज हूं। तो वो क्या होता है, वो है कि मुझे पता है कि मेरे मैदान में मेरा जोर चलेगा, वहां पर मेरे लोग आएंगे। ठीक है, बस वैसा ही है। चुंबक का एक क्षेत्र है, मान लीजिए ये चुंबक का क्षेत्र है, जिस क्षेत्र में अगर कोई आया तो चुंबक उसे खींच लेगा, उसके बाहर चुंबक का राज नहीं है। उसी तरीके से क्या होता है, क्षेत्र ELECTRICITY का भी होता है। यानी अगर एक तार में से करंट जा रहा है तो उसके आसपास एक जगह होती है, जिस जगह पर उसका जोर चलता है, उस जगह को बोलते हैं विद्युत का क्षेत्र। यानी कि electric field क्या है, वह क्षेत्र जिसमें जिसमें चार्ज जो है, चार्ज यानी आवेश अगर आ गया, आवेश अगर आ गया तो तो आवेश बल महसूस करेगा। ठीक है, यानी उसको ऐसा लगेगा कि उसके ऊपर इलेक्ट्रिक फोर्स लग रहा है। electric field क्या है, उतनी जगह जिस जगह में अगर कोई चार्ज आया तो उसके ऊपर इलेक्ट्रिक फोर्स लगेगा। और आप जानते हो इलेक्ट्रिक फोर्स क्या होता है, कूलम्ब लॉ के अकॉर्डिंग होता है K Q one Q two by R square, ये बल उस पर लगेगा, तो वो रीजन क्या हो गया, electric field. ठीक है, अब एक और चीज आती है, एक आती है electric field line.
ठीक है, छोटी छोटी सी टर्म्स हैं बस। electric field लाइन क्या होती है, यानी विद्युत क्षेत्र धाराएं, विद्युत क्षेत्र धाराएं क्या चीज है। तो देखो, मान लो मैंने बोला मेरा मैदान, मेरा एरिया, मेरा ठिकाना, तो मैं एक जगह बना देती हूं कि इतना एरिया मेरा है, ठीक है, इतना एरिया मेरा है, ठीक है। मैग्नेट की बात की तो एक जगह है जहां तक मैग्नेट का जोर चलता है, और वैसे ही ELECTRICITY का भी एक जगह तक ही जोर चलेगा, ठीक है। लेकिन उस जोर को दिखाएंगे कैसे? अब देखो दिखता थोड़ी ना है, दिखता थोड़ी ना है। तो अगर मुझे दिखाना है कि ये मेरा मैदान है तो मैं एक बोर्ड लगा दूंगी, ठीक है, या फिर लाल लाल पट्टियां मार दूंगी कि ये मेरा मैदान है, जहां से पता लग जाए लोगों को देखते ही कि ये तो भाई इसका मैदान है, ठीक है। ऐसे ही मैग्नेट के लिए भी एक लाइनें मार देते हैं और इलेक्ट्रिक में भी लाइनें मार देते हैं। तो लाइनें क्या है, धाराएं क्या है, यह दर्शाती है, यह क्या दर्शाती है, यह electric field का एरिया दर्शाती है। यानी ये बताती है कि कौन सी वो जगह है जहां तक फोर्स लगेगा। यानी कि मान लो दो चार्ज हैं, एक है Q और एक है Q, ये है प्लस Q और ये है माइनस Q, ये दो चार्ज हैं। तो हमेशा क्या होता है, इसको दर्शाना है कि इसके आसपास बल कहां लगेगा, तो हम लगाएंगे इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्सेस। क्या लगाएंगे? Electric line of forces. तो ये लाइनें दिखाती हैं क्या, ये लाइनें दिखाती हैं कि जो आवेश है या जो बल है वो इस रीजन तक लगेगा। यहाँ पे अगर कोई चीज आई ना उस पर बल नहीं लगेगा, लेकिन कोई यहाँ आई ना तो उस पर बल लगेगा। यानी जिस एरिया तक ये लाइनें फैली होंगी ना वहां तक बल लगेगा, ठीक है। तो लाइनें क्या है, ये है क्या, ये है लाइन, और ये दर्शाती है कि बल कहां तक लगेगा। उसके बाद इस लाइन की तीन प्रॉपर्टी है, तीन गुण है इस लाइन के। पहला गुण, ये हमेशा पॉजिटिव से निकलती है और नेगेटिव में जाएगी। तो देखो मैंने क्या किया है, एरो इस तरफ बनाया है, यानी पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ जा रही है, हमेशा पॉजिटिव से नेगेटिव जाती है। दूसरी बात, जहां जितनी ज्यादा लाइन, जितनी लाइन, अगर मान लो मैंने यहां पर, यहां पर बहुत सारी लाइन बना दी, ठीक है, जितनी ज्यादा लाइन उतना ज्यादा बल। यहां पर जहां पर जितनी ज्यादा लाइन होगी उतना ज्यादा क्या होगा, बल होगा। यानी जितनी ज्यादा लाइनें का नंबर उतना ज्यादा बल होगा। तीसरी चीज, लाइन कभी एक दूसरे को काटती नहीं। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि कभी भी आप ऐसा नहीं बनाओगे, ये लाइन मैंने एक दिखाई और दूसरी लाइन मैंने ऐसे दिखा दी, तो यहां पे मैंने दोनों को काट दिया ना, ये कभी पॉसिबल नहीं है, क्योंकि दो लाइनें कभी आपस में मिलती नहीं है, कभी मिलती नहीं है, एक दूसरे से दूर ही जा रही होती है, तो एक दूसरे को कभी नहीं काटेंगी। तो मैंने अभी आपको दो चीजें समझाई। पहला electric field, यानी वो क्षेत्र जहां तक ELECTRICITY का बल लगे, ठीक है, जहां पर चार्ज महसूस, चार्ज जो है वो अपने ऊपर एक बल महसूस करे।
फिर electric field लाइन, वो जगह जहां तक बल लगता है उसे दर्शाने के लिए ये लाइनें बनाई जाती हैं, जिन्हें बोलते हैं electric field लाइन। इनकी तीन प्रॉपर्टी होती है, ये पॉजिटिव चार्ज से निकलती हैं और नेगेटिव में जाती हैं। ये जो होती हैं जितनी ज्यादा होंगी उतना ज्यादा बल होगा और ये एक दूसरे को काटेंगी नहीं। क्लियर है? इसके बाद, इसके बाद अगली चीज आती है electric field डेंसिटी। क्या आती है? Electric field density. उसके लिए ऊपर वाला पड़ा रहने देते हैं। क्या आती है? Electric field डेंसिटी नहीं, इंटेंसिटी। इंटेंसिटी यानी कि विद्युत क्षेत्र तीव्रता। ये क्या होती है? ये क्या होती है? ये होती है एक कूलम्ब आवेश पर आवेश द्वारा महसूस किया गया बल, महसूस किया गया बल। यानी कि आपके पास दो चार्ज हैं, एक है मान लो माइनस क्यू और एक है एक कूलम्ब, ठीक है, एक है माइनस क्यू, एक है एक कूलम्ब। तो इस एक कूलम्ब के ऊपर जो बल लगता है ना, वो होता है क्या? वो होता है electric field डेंसिटी। और इसका याद क्या रखना है, इसको लिखते हैं ई से, इसको लिखते हैं ई से, और ई बराबर होता है क्या, देखो एक चार्ज पर, एक चार्ज पर लगाया हुआ बल, यानी एक चार्ज पर कितना बल लगेगा वो क्या होगा, वो होगी electric field इंटेंसिटी। देखो अब कैसे निकलेगी, फोर्स क्या होता है, K Q one Q two by R square, तो ठीक है, तो के की जगह के रख दिया, क्यू वन की जगह ये वाला क्यू है ना, ये क्यू रख दिया, क्यू टू की जगह कितना है, एक कूलम्ब, एक रख दिया, आर स्क्वायर, ऊपर आर स्क्वायर है उसकी जगह आर स्क्वायर रख दिया, और ये क्यू भी तो है, और ये क्यू क्या है, एक कूलम्ब, तो इसकी जगह एक रख दिया। तो आपके पास electric field इंटेंसिटी क्या आ गई, K Q by R square. ये फॉर्मूला आपको याद रखना है, K Q by R square. Unit, electric field intensity की यूनिट क्या है, इकाई क्या है, तो देखो बल की, फोर्स क्या होता है, बल, बल की होती है न्यूटन, और क्यू यानी चार्ज, चार्ज की होती है कूलम्ब, तो यूनिट आ गई न्यूटन प्रति कूलम्ब। यूनिट क्या आ गई, न्यूटन प्रति कूलम्ब यूनिट आ गई। क्लियर है? तो हमने तीन चीजें पढ़ ली है, हमने पढ़ लिया है electric field, हमने पढ़ लिया है electric field लाइन, और हमने पढ़ ली है electric field इंटेंसिटी, यानी वो तीव्रता, वो इंटेंसिटी जो कि एक चार्ज फील करेगा अपने ऊपर। ठीक है, एक चार्ज पर जो बल लगेगा वो क्या है, वो भी एक कूलम्ब चार्ज पर जो बल लगेगा वो क्या है, वो है electric field इंटेंसिटी। अब हम पढ़ेंगे किसके बारे में, हम पढ़ेंगे इलेक्ट्रिक पोटेंशियल के बारे में। ठीक है, बहुत ही गंदा सा टॉपिक है ये, लेकिन हम एक बहुत अच्छे एग्जाम्पल से करेंगे। विद्युत विभव। क्या होता है विद्युत विभव? विभव इसके लिए एक एग्जांपल समझो। क्रिकेट सबने बचपन में खेला होगा। क्रिकेट क्या होता है? आपको एक बॉल मिली, आपने उस बॉल को उड़ा दिया, ठीक है, बॉल चली गई दूर, ठीक है, एक बॉल आपके पास थी, आपने उस बॉल पे शॉट मारा, बॉल चली गई दूर। अब आपको क्या करना पड़ेगा? उस बॉल को उठाकर लाना पड़ेगा। यानी कि देखो, एक बॉल थी जो कि ए पॉइंट पे आप खड़े हो, आपने बॉल पे शॉट मारा और बॉल जाकर दूर गिर गई, ठीक है। अब हमें उस बॉल को उस पॉइंट से उठाकर लाना पड़ेगा। और देखो, शॉट मारना तो है आसान, लेकिन बॉल को उठा के लाना मुश्किल लगता है। अरे तू जा, तू जा, तू जा करते रहते हैं हम, है ना। तो ये क्या होता है स्टूडेंट्स, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल क्या होता है? बॉल को इंफिनिटी से लाने के लिए जो कार्य किया जाएगा वो होता है पोटेंशियल। अब समझो, आपको बॉल नहीं मिली तो आपने चार्ज से खेलना शुरू कर दिया, बस बॉल को चार्ज से हटा दो। एक चार्ज था ए पॉइंट पर, वो गिर गया जाकर इंफिनिटी पे। अब उस चार्ज को इंफिनिटी से उठाकर ए पे लाना है, तो जो कार्य किया जाएगा वो क्या होगा? वो होगा हमारा पोटेंशियल। यानी क्या लिखूंगी, एक आवेश को, एक आवेश को इंफिनिटी से ए पॉइंट पर, पर लाने के लिए किया गया कार्य, ठीक है, क्या कहलाएगा? Potential difference, sorry potential, electric potential. इसको लिखते हैं V से। किससे लिखते हैं? V से। और V बराबर क्या आएगा? देखो, एक चार्ज को, एक चार्ज यानी Q को लाने के लिए किया गया कार्य क्या होगा? पोटेंशियल। तो फॉर्मूला क्या आ गया? V बराबर W by Q। Unit, unit से पहले एक और फॉर्मूला देखो, V बराबर W by Q है, यानी कार्य बाय चार्ज है। कार्य होता है फोर्स गुना डिस्प्लेसमेंट, यानी फोर्स गुना विस्थापन, ठीक है, क्यों होता है ये बाद में देखेंगे। फोर्स गुना विस्थापन बाय चार्ज। फोर्स क्या होता है? फोर्स होता है K Q Q by R square. दूरी क्या है? दूरी भी है आर, और Q की जगह Q रख दो। अब काट दो, एक Q से एक Q गया, एक R से एक R गया, आंसर आया K Q by R। तो यहां से आपको पता लगा कि V बराबर होता है, दो फॉर्मूले आ गए, एक है V बराबर W by Q, एक है V बराबर K Q by R। और K की वैल्यू आपको याद ही होनी चाहिए, क्या थी? नाइन गुना दस की पावर नौ, ये थी K की वैल्यू, याद है? यूनिट, पोटेंशियल की यूनिट क्या होती है? तो पोटेंशियल की यूनिट निकाल दो। वर्क किसमें होता है? जूल में। चार्ज किसमें होता है? कूलम्ब में।
तो यूनिट आ गई जूल प्रति कूलम्ब, और इसी को बोलते हैं क्या, इसी को बोलते हैं वोल्ट। क्या बोलते हैं? वोल्ट। तो अगर कोई आपसे पूछ ले पोटेंशियल यानी विभव की एसआई इकाई क्या है, आप बोलोगे वोल्ट है। क्या बोलोगे? वोल्ट है। यानी एक कूलम्ब चार्ज को लाने के लिए किया गया कार्य क्या होगा? एक वोल्ट के बराबर होगा। क्लियर है? तो सिंपल पोटेंशियल को मैंने बहुत इजी शब्दों में समझाया कि भाई आपने क्रिकेट की गेंद से खेल रहे हो, क्रिकेट की गेंद को उड़ा दिया, मारने में तो जोड़ लगता नहीं है, लेकिन उसको लेकर आने में जोड़ लगता है। बस उसी तरीके से चार्ज कहीं पे पड़ा है, उसको लाने में हमें जोड़ लगेगा। तो इन्फिनिटी पे पड़ा है चार्ज, याद रखना चार्ज कहाँ है? इन्फिनिटी, यानी अन बेअंत की दूरी पे पड़ा है, अनंत पे, अनंत पे पड़ा है। उसको लाने के लिए जो कार्य किया जाएगा ना, उस कार्य को बोलेंगे क्या? विभव या विभव, सॉरी विद्युत विभव। क्लियर? अगली चीज, अगली चीज, इतनी चीज क्लियर है ना सभी को? चलिए बस अब एक और टॉपिक बच गया है, वो क्या है? अगर विभव समझ में आ गया तो वो टॉपिक भी समझ में आ जाएगा। टॉपिक क्या है? Potential difference. Potential difference यानी कि विभवांतर, विभव अंतर, विभव अंतर से मिलकर बना है विभव अंतर, विभवांतर। ठीक है, हुआ क्या? क्रिकेट खेल रहे हैं वही का वही, इस ए पॉइंट पे क्रिकेट खेलना शुरू किया, ठीक है, इस ए पॉइंट से मैंने एक बॉल मारी और बॉल चली गई यहां पे इन्फिनिटी पे। ठीक है, मैंने बोला बॉल लेके आइयो, वो ले आया बॉल और ला के उसने बॉल इस बी पॉइंट पे रख दी। ए पे लानी थी लेकिन उसने बी पे रख दी। उसने कार्य कितना किया? कार्य किया डब्ल्यू बी, यानी कार्य किया बी तक लाने के लिए डब्ल्यू बी। ठीक है, और मैं बोलूंगी कार्य को ही क्या बोलते हैं, यहां पर पोटेंशियल क्या होगा? तो पोटेंशियल आप बोलोगे विभव होगा वीबी, वीबी होगा विभव। ठीक है, चलिए फिर बॉल आ गई, फिर बॉल एक बार और मारी, एक बार और मारी, वो फिर क्यू पे गई, कहां पे गई? इंफिनिटी पे, उसे फिर लाया गया, अब की बार लाए तो दे दिया ए पर, तो ए तक किया गया कार्य क्या होगा? वर्क डन ए के बराबर, और विभव क्या होगा? वी ए। ठीक है, मान लो आपके दो भाई बहन हैं, आपने क्या किया, बॉल मारी, एक भाई ने लाके बी पे बॉल दे दी, उसने कार्य किया इतना, दूसरे भाई ने आपको बॉल लाके दी, कार्य किया इतना। अब दोनों लड़ रहे हैं, मैंने कहा क्यों लड़ रहे हो, तो उसने बोला कि भाई मैंने ज्यादा काम किया है, उसने कम काम किया है। ठीक है, तो सोचिए ज्यादा काम किसने किया है, जिसने बॉल यहां तक लाके दी या जिसने बॉल यहां तक लाके दी। तो आप बोलोगे ए वाले ने दूरी ज्यादा तय की है, यानी कि वर्क डन ए क्या होगा, ज्यादा होगा बी से, और इसी तरीके से पोटेंशियल ऑफ ए क्या होगा, बी से ज्यादा होगा।
ठीक है, अब पोटेंशियल डिफरेंस क्या है? मैं बोलूंगी कि ए ने बी से कितना ज्यादा कार्य किया। तो मान लो कि ये दूरी थी पूरी दो किलोमीटर की और ये थी एक किलोमीटर की। अब मैंने बोला बी ने चला, बी ने चला एक किलोमीटर और ए ने चला दो किलोमीटर, तो मुझे बताओ कि कौन ज्यादा चला? तो आप बोलोगे ए ज्यादा चला। ठीक है, ए ने ज्यादा कार्य किया, लेकिन ए ने कितना ज्यादा कार्य किया? तो आप बोलोगे माइनस कर दो। कैसे? कितना ज्यादा कार्य किया यानी वर्क का डिफरेंस। ठीक है, यानी हम देख रहे हैं कि कार्य का डिफरेंस, अंतर क्या है, दोनों के किए गए कार्य में अंतर क्या है। तो आप बोलोगे डिफरेंस कैसे निकलेगा? ए के कार्य में से बी के कार्य को घटा दो, तो दो माइनस एक, एक किलोमीटर ज्यादा कार्य किया किसने? ए ने। ठीक है, बस वही करना है। क्या करना है? मैंने बोला विभव किसका ज्यादा है, विभव किसका कम है? आपने बोला ए का विभव ज्यादा है, बी का कम है। कितना ज्यादा है कितना कम है, वही तो है पोटेंशियल डिफरेंस, डेल्टा वी। और डेल्टा वी क्या होगा? डेल्टा वी होगा V A minus V B, यही होता है पोटेंशियल डिफरेंस। पोटेंशियल डिफरेंस यानी विभव अंतर क्या होता है? ए में से बी को माइनस कर दो, यानी ज्यादा में से कम को माइनस कर दो, तो आंसर आ जाएगा आपके पास पोटेंशियल डिफरेंस यानी विभव अंतर। और याद रखना, याद रखना, अब देखो वर्क हमने जूल में ले लेते हैं, विभव अंतर किसमें होता है? वोल्ट में। तो हमने मान लिया कि अब इस पूरे को हटा दो और सीधे शब्दों में समझो, अब physics के अकॉर्डिंग समझो, बहुत हो गया एग्जाम्पल है ना। क्या किया मैंने, एक ए पॉइंट बना दिया, एक बी पॉइंट बना दिया। यहां पे मैंने बोला विभव क्या है, यहां का विभव, यहां का वी है सौ वोल्ट, वी ए है सौ वोल्ट, और यहां का वी क्या है, वी बी है मान लो चालीस वोल्ट। तो मैं बोलूंगी कि यहां पर विभवांतर क्या है, मैं आपसे पूछूंगी विभवांतर क्या है, तो आप बोलोगे विभवांतर है V A minus V B, यानी सौ माइनस चालीस यानी साठ वोल्ट। आंसर आ गया। ठीक है, मैं बोलूंगी चार्ज कहां मूव करेगा, ठीक है, तो आप हमेशा याद रखोगे चार्ज हमेशा ज्यादा से कम वाली जगह पर जाता है। तो अगर आपसे पूछ लिया जाए आवेश कहां जाएगा, तो आप बोलोगे आवेश यानी चार्ज जाएगा ए से बी। ठीक है, मैंने बोला करंट कहां जाएगा यानी धारा कहां जाएगी, विद्युत धारा, करंट कहां जाएगा, तो आप बोलोगे वो भी जाएगा ए से बी। मैंने बोला इलेक्ट्रॉन कहां जाएगा, इलेक्ट्रॉन कहां जाएगा, तो आप तो जानते ही हो कि करंट और इलेक्ट्रॉन का दूर दूर तक कोई नाता नहीं है, दोनों एक दूसरे के दुश्मन हैं, तो इलेक्ट्रॉन जाएंगे बी से ए। ये तीन बातें याद रखिएगा, ठीक है, हमेशा हमेशा हमेशा। अब देखो याद है आपको, हम लोग जब सर्किट बनाते हैं ना, कुछ ये बनाते हैं, ये क्या बनाते हैं? यही तो होता है, ये वाला ज्यादा वोल्ट, ये वाला कम वोल्ट, ये प्लस, ये माइनस, यही तो होता है, ठीक है। और करंट कैसे जाता है? हमेशा करंट जाता है प्लस से माइनस की तरफ और इलेक्ट्रॉन माइनस से प्लस की तरफ। याद आया कुछ? बैटरी देखी है कभी? बैटरी भी तो ऐसी ही होती है। देखो बैटरी में ऐसा कुछ होता है, यही होती है ना बैटरी, तो ये भी तो कुछ नहीं होता, ये होता है प्लस, ये होता है माइनस, यहाँ पे वोल्ट ज्यादा, यहाँ पे वोल्ट कम, ताकि इसमें क्या हो, इसमें करंट फ्लो करे, ठीक है। तो इसी के साथ हमारे चैप्टर का electric potential, electric potential difference भी खत्म होता है। मिलेंगे हमारी नेक्स्ट क्लास में, जिसमें हम डिस्कस करेंगे रेजिस्टेंस यानी प्रतिरोध के बारे में, ओम लॉ के बारे में, और कोशिश करेंगे कि नेक्स्ट क्लास में पूरे चैप्टर को खत्म कर दें। आज की क्लास में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। नोट्स के लिए telegram channel को ज्वाइन कीजिए। Take care, thank you, bye bye.